हरे कृष्णा सो वीडियो ऑन मौनिंग वॉक अगैन आज हम बात करेंगे कि जब आप घर पे कुटा रखते हैं या डॉग रखते हैं तो किस तरह से वो आपका पूरा का पूरा जीवन बदल सकता है देखे कुछ नक्सत्र ऐसे हैं जिसमें अगर आपका जनम हुआ है या कु वहाँ पर उनको miraculous results जो है वो डॉग रखने के उनको मिले हैं देखे सबसे पहली चीज शनी देव का जनम नक्षत्र है रेवती और रेवती नक्षत्र के अंदर अगर आपका जनम हुआ है या रेवती नक्षत्र में आपका Ascendant है या केतु आपका रेवती नक्षत्र में है तो ऐसे circumstances में आपको डॉग रखना चाहिए अगर आपका मकर लगन या एकवेरियस कुम्भ लगन है शनी का कोई भी लगन अगर आपके जीवन में है तो आपको definitely अपने खर पर डॉग रखना चाहिए बिकास इस विल अबिलिटी तो चेंज एंड ट्रांस्फोर्म एंटार लाइफ देखे रेवती नक्षत्र एक एसी अनरजी लेके चलता है बहुत पावर्फुल है शुक्र बहुत पावर्फुल फील करते हैं रेवती में और केतु के पास जो है एक संपूर्ण दिगबल डिर दोग होम तो इस समय में आप जो है डॉगी आप घर पे ला सकते हैं और वो आपको काफी पॉजिटिव रिजर्ट्स जो है आपके जीवन में देखा देखे शनी के कई होरोस्कोप्स मैंने देखे जैसे जिनका मकर लगन था या जिनका कुम लगन था दो मुमेंट दे ब्र बहुत पॉजिटिव एक उनके जीवन में आस्पेक्ट रहा इसके इलावा अगर आपकी कुम राशी है या मकर राशी है चंदर्मा आपके इन दो राशियों में विराजमान हैं तो भी आप जो है डॉग ला सकते हैं बहुत चे लोग कहते हैं अगर केतु छटे बाव में ह जाता है महीं लाना चाहिए ऐसा कुछ नहीं है अगर च्टे भाव में भी केतु है और च्टे भाव में आपका बाइचांस देवती निक्षतर आ गया और वहां पर अगर आप डॉग लेकर आना चाहते हैं तो आप बिलकुल ला सकते हैं यह राहु केतु का ट्रांजिट का एक वीडियो जो है मेरा कल तक आजाएगा लेकिन मैं आपको एक बात कहना चाहूँगा कि इस राहु केतु के ट्रांजिट में अगर किसी को सबसे ज्यादा फाइदा होगा वो उनको होगा जो घर के डॉग लेकर आएंगे यह रुक्तों की सेवा करेंगे क्योंकि दो तर एक ऐसी राशी है जिसमें शुक्र उचके हो जाते हैं और साथ ही में ये एक ऐसा योग है जिसमें केतु के पास डारेक्शनल स्ट्रेंथ रहती है और केतु पिलकुल पीछे देख रहे हैं राहु महाराज को वहां से तो कही ना कहीं पर मुझे यह लगता है कि यह एक जो है और अगर आप मालीजे घर के सर्क्म्स्टांसी ऐसे हैं आप डॉग नहीं रख सकते हैं तो आप कुछ मत करिए आप सेवा करिए आप अब आप में हैं तो डॉग सेंटर्स होते हैं बहुत सारे तो डॉग सेंटर्स में आप खाना भीजिए मंगलवार और शनिवार के श्रणी लगनास, अक्वारियस, केटू, केटू in the 12th house, or a major transit happening in रेवती, right, you should bring dog, and it is going to give you fantastic results. Take my words, and I'm telling you from the experience of more than 20,000 horoscopes. Till then, Hare Krishna!